मित्रो मंत्रो में बहुत ज्यादा ताकत होती हैं जिसके दम पर कुछ भी किया जा सकता है बड़े रिसी महात्मा ने बड़े देवी दियोताओं ने मंत्रो की जाब की हैं और इनकी चमतकार को अपने जिवन में अनुभाव भी किया है मित्रों मंत्रों से असंभव को भी संभव किया जा सकता है जैसे कि मंत्रों के मदद से जो अगस्त मुनी है इसने समुद्र की पूरे पानी को पी गया था मंत्रों के प्रभाव से ना चात्वी रावणा और कुम करना को ब्रह्मदेव ने आसिरवाद दिया था क्योंकि मंत्र में देवी दियोता बज जाते हैं मंत्रों की महिमा अत्यांत हैं इसे सब्दों में बखान करना शंभाव नहीं है ऐसा कोई कायरा नहीं जो मंत्रों से ना हो और आपने जरूर देखा होगा टीवी सीरियाल देखते हैं किशी भी प्रकार के धार्मी कायरों को अगर आप मानते हैं देवी दियोताओं को मानते हैं तो मंत्रा पढ़ करके देवी दियोंता अद्रिश हो जाते हैं, मंत्रा पढ़ करके देवी दियोंता अपने रूप को छोटे बड़े कर लिया करते थे, और असूरों में भी यही शक्तिया होती है, असूर भी मंत्रों के प्रभाव से अपने छोटे सरीर को बड़े कर लेते थे हवा में उड़ते थे अद्रिश हो जाते थे मतब अपने रूपों को भी बदालिया करते थे मंत्र के प्रभाव से कुछ भी किया जा सकते हैं आज की बिड़ो में मैं आप लोगों को एक ऐसा चमतकारी मंत्र के बारे में बताऊंगा जिसका अगर सहीं तरीके से जब किया नहीं बोल सकते भगवान शंकर जी को मंत्रों का जनक कहा जाता है जितने भी मंत्र निर्माड हुए भगवान शंकर जी से हुआ है और बिना शंकर तथा माता पारवती की कृपा की बिना कोभी मंत्र फली भूत नहीं होता इस मंत्र का जाब करने इस पहले बार भगवान श मित्रो यह मंत्र जितना ज़्यादा जपोगे जितने शंक्या में जपोगे उतने ही ज़्यादा आपको धन प्राप्ता होगा आपको गड़ावा धन मिल सकता है आपको रास्ते में पैसों का भरावा बेग मिल सकता है शक्टे के मध्धम से पैसा मिल सकता है किशी न किशी मध बिड़ो देखने के लिए धन्यवाद नमस्कार